नमस्कार CSK News में आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हो गया बीस अप्रैल, जो फटाफट बड़ी खबर निकल कर आपको बता दें कि देश भर में संक्रमितों के आंकड़े के बारे में जानेंगे और दुनिया भर में जो आंकड़े और रिपोर्ट निकल के आ रही है वो भी आपको बताएँगे। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि बिग Breaking News निकल के आ रही है, जहाँ पर जमातियों को किया गया सेना के हवाले। जी हाँ, दरअसल नरेला का क्वारंटाइन सेंटर को बताएँगे इस बीच। और इस बीच बड़ी खबर निकल के आ रही है, आपको बता दें कि देश भर को सेना के हवाले किए जाने की मांग सुप्रीम कोर्ट में आज एक याचिका दायर की गई है। जी हाँ, इसके बारे में विस्तार से बताएँगे। और इस बीच आपको बता दें कि मौलाना साद ने ऑडियो जारी करके जमातियों को दिया है संदेश। जी हाँ, क्यों दिया है उसके बारे में विस्तार से जानेंगे और क्या दिया है इसके बारे में जानेंगे। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि अगली बड़ी खबर निकल के आ रही है महाराष्ट्र के पालघर से, जहां पर साधुओं की हत्या कर दी गई है एक विशेष समुदाय के द्वारा। जी हाँ, आपको बताएंगे इसके बारे में विस्तार से कितनी जघन्य अपराध हुए हैं। दो दो साधुओं की पीट कर लिंचिंग करके हत्या निर्मम तरीके से की गई है। यह भी आपको बताएंगे कि एक विशेष खास समुदाय के जरिए सब कुछ खबरें विस्तार से जानेंगे, जहां पर आपको बता दें कि देश की राजधानी में अरविंद केजरीवाल ने कुछ एक ऐलान किया। और आपको बता दें कि आज 20 अप्रैल और आज से कई ऐसी छूट हैं जिसको आपको समझना बेहद जरूरी है और कौन-कौन सी छूट हैं आपको, और क्या यूपी और दिल्ली में भी ऐसी छूट मिलेंगी ये भी आपको बताएंगे, क्योंकि कंडीशनल है इसमें सब कुछ खबरें फटाफट जाने के। लेकिन उससे पहले छोटा सा निवेदन, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब की लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप भी मानते हैं कि पीएम modi के नेतृत्व में यह देश कोरोना को हराएगा तो इस वीडियो को दिल से लाइक करके अपना समर्थन दर्ज कर। दरअसल पहली और बिग ब्रेकिंग निकल के आ रही है, कोरोना कोरोना संक्रमितों के आंकड़े की बात करें तो कंफर्म केसेस की संख्या सत्रह हज़ार दो सौ छियानवे पहुंच चुकी है, जबकि मृतकों की संख्या पाँच सौ उनसठ हो चुकी है। महाराष्ट्र की बात करें तो कल पाँच सौ बावन मामले सामने आए हैं, टोटल बयालीस सौ मामले हो चुके हैं, जबकि दिल्ली में कल एक सौ दस मामले सामने आए, टोटल दो हज़ार तीन मामले हो चुके हैं। में गुजरात की बात करें तो कल तीन सौ सड़सठ मामले आए हैं, टोटल सत्रह सौ तिरालीस हो चले हैं। तमिलनाडु की बात करें तो कल एक सौ पाँच मामले सामने आए, टोटल चौदह सौ सतहत्तर हो चुके हैं। राजस्थान में कल अस्सी मामले सामने आए, टोटल चौदह सौ इकतीस हो चुके हैं। मध्य प्रदेश में भी कल पाँच मामले सामने आए, टोटल चौदह सौ सात मामले हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश में एक सौ पच्चीस मामले सामने आए हैं, टोटल एक हज़ार निन्यानवे हो चुके हैं। तेलंगाना में कल उनचास मामले सामने आए, टोटल चार सौ अट्ठावन हो चुके हैं। आंध्र प्रदेश में कल चौवालीस मामले सामने आए, टोटल छः सौ सैंतालीस हो चुके हैं। केरला में भी कल दो मामले सामने आए, टोटल चार सौ एक हो चुके हैं। कर्नाटका में कल छः मामले सामने आए, टोटल तीन सौ नब्बे हो चुके हैं। जम्मू कश्मीर में कल नौ मामले सामने आए, टोटल तीन सौ पचास हो चुके हैं। पश्चिम बंगाल में कल तेईस मामले सामने आए, टोटल दो सौ दस हो चुके हैं। हरियाणा में भी कल अठारह मामले सामने आए, टोटल दो सौ पचास हो गए हैं। पंजाब में कल दस मामले सामने आए, टोटल दो सौ चौवालीस हो गए। बिहार में कल सात मामले आए, सो टोटल तिरानवे मामले हो चुके हैं। ओडिशा की बात करें तो कल एक भी मामले सामने नहीं आए, टोटल इकसठ मामले हैं, जबकि उत्तराखंड में भी कल एक भी मामले नहीं आए, टोटल बयालीस हैं, जबकि झारखंड में कल आठ नए मामले सामने आए, टोटल इकतालीस हो चुके हैं। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो उनतालीस मामले आए हैं, जबकि छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीस मामले ही हैं टोटल। असम में भी चौंतीस मामले ही टोटल हैं, जबकि चंडीगढ़ से बड़ा मामला निकल गया, कल तीन मामले हैं, टोटल छब्बीस हो चले हैं। अंडमान निकोबार में भी कल एक मामले सामने, टोटल पंद्रह आंकड़े, ये राज्य दर राज्य आंकड़े हैं। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। आपको बता दें कि दिल्ली सेना के हवाले हुआ मरकजों का जमातियों का क्वारंटाइन सेंटर। जी हाँ, आपको बता दें कि दिल्ली स्थित नरेला क्वारंटाइन सेंटर अब सेना के हवाले कर दिया गया है। इस सेंटर में तबलीगी जमात से लगभग एक हज़ार सदस्य भर्ती हैं, जिनमें से तीन सौ सड़सठ लोग कोविड 19 के पॉजिटिव पाए गए हैं। आपको बता दें कि ये सेंटर तभी से सुर्खियों में है जब भारत में अभी कोरोना की शुरुआत हुई हुई थी कि चीन में बढ़ते प्रकोप को देखते हुए सरकार ने इसे बनाया था ताकि विदेशों से आने वाले लोगों को यहाँ क्वारंटाइन किया जा सके और ये दिल्ली सरकार के हवाले से किया गया था, लेकिन अब सेना ने इसे अपने नियंत्रण में ले लिया। दरअसल आपको बता दें कि जमातियों को पुलिस प्रशासन से उलझने और खास करके स्वास्थ्य कर्मियों से उलझने के कई मामले इस नरेला के क्वारंटाइन सेंटर में आ चुके थे, जिसके बाद एहतियात के रूप में गृह मंत्रालय ने इसे सेना के हवाले कर दिया और स्पष्ट निर्देश भी जारी कर दिए हैं, जो भी कोरोना संक्रमित लोग हैं वो भागने ना पाए, क्योंकि यहाँ से कोविड नाइन्टीन के जो मरीज हैं वो भाग भी रहे थे। इसी को देखते हुए सेना के हवाले कर दिया गया है और खुली चेतावनी भी दी दी गई है कि जिस तरीके से सेना चाहे उन लोगों को सुधार भी सकती है। इस तरीके से सेना के हवाले ये पहला मरकजी जमातियों का क्वारंटाइन किया गया है। इस बीच अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि जहां पर देश भर में को सेना के हवाले करने की बात कही गई है, खास करके ऐसे राज्य जो बीजेपी शासित राज्य नहीं है, खास करके महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल को भी इन सेना के हवाले किए जाने की बड़ी बात निकल के आई है। जैसे सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर भी की गई है और ये अनुरोध किया गया है कि कोरोना वायरस संक्रमण से निपटने के लिए, रोकने के लिए देश भर में लॉकडाउन को सही तरीके से पालन कराने के लिए सेना की तैनाती का निर्देश दिया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट की याचिका भी है, हो सकता है कि आज इसकी सुनवाई भी की जाए, लेकिन खास करके महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल में सेना के हवाले किए जाने की बड़ी मांग तेज हो चली है। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। मौलाना साद ने जारी किया ऑडियो संदेश, कहा बीमारी का इलाज जरूरी है, सरकार का देश सभी जमाती साथ। जी हाँ, दरअसल दिल्ली पुलिस तबलीगी जमात के मुखिया मौलाना साद की तलाश कर रही है और इस बीच लगातार ऑडियो पे ऑडियो मौलाना साद जारी कर रहा है। एक और नया ऑडियो ऑडियो सामने आया जिसमें उन्होंने जमातियों को एक संदेश देता नजर आ रहा है। दरअसल मौलाना साद ने कहा है कि मेरे अजीज़ दोस्तों, बुजुर्गों और भाइयों, हर व्यक्ति का अल्लाह ही मालिक है और हल हर हाले तन्हा अल्लाह के हुक्म से आता है। इस वक्त सारा आलम गुरबा गुरबा का शिकार है। ये बात यकीनी है कि हमारे बुरे अमाल की बदली हुई सूरत है। यहाँ बंदा अपने बनाने वालों से दूर हो जाता है तो बनाने वाला इसको अपने करीब लाने के लिए इस पर हालात लाता है, इस तरीके की हालात लाता है। यानी ये मौलाना साद ऑडियो जारी करके जमातियों को इसके साथ उन्होंने कहा कि सरकार की हर मदद करें और सरकार के जिस तरीके से सरकार इलाज चाहती है उस तरीके से जमातियों का इलाज कर सकती है। और उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा कि एक एक जमाती सरकार को अपना संपर्क का बताएं। आपको बता दें लगातार देश भर में जमाती छुप छुप कर भाग रहे थे। इसी को देखते हुए पहली बार मौलाना साद ने इस तरीके के ऑडियो जारी करके सरकार के समर्थन करने का जमातियों को निर्देश दिया। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर आपको बता दें, कोरोना से हुई एक एक मौत का बदला लेगा अमेरिका। डोनाल्ड ट्रंप ने चीन को फिर से दी धमकी, दोषी पाए गए तो नतीजे भुगतने के लिए तैयार रहो। जी हाँ, दरअसल कोरोना का कहर के बीच अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने चीन को धमकी दी है।
अगर ये पाया गया कि कोरोना वायरस वैश्विक महामारी को फैलाने का जिम्मेदार पूरी तरीके से चीन है, उन्होंने कहा कि हमारी जांच चल रही है, हमारी केंद्रीय एजेंसियां जांच कर रही हैं और ऐसे में हमारे सूत्रों द्वारा अगर ये क्लियर हो जाएगा कि ये जो कोरोना वायरस है ये चीन की एक साजिश है, तो चीन के इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगे और चीन को एक एक मौत का बदला भी लिया जाएगा। इस तरीके से पत्रकार वार्ता में डोनाल्ड ट्रंप काफ़ी गुस्से में दिखे और बड़ा ऐलान किया है। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। महाराष्ट्र पालघर में साधुओं की निर्मम हत्या की गई है। उद्धव ठाकरे का इस्तीफा मांगा जा रहा है। जी हाँ, आपको बता दें कि बिग ब्रेक निकल के आ रही है। महाराष्ट्र के पालघर जिले में जूना अखाड़े के दो साधुओं की निर्मम हत्या किए जाने पर साधु संतों से लेकर सोशल मीडिया तक जमकर लोगों में गुस्सा है। अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी ने चेतावनी दी है कि अगर हत्यारों पर कार्रवाई नहीं हुई तो महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ आंदोलन होगा। उधर महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने भी हत्या के आरोपियों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की मांग की है। इस बीच सोशल मीडिया में वीडियो वायरल हो रहा है और काफ़ी लोगों में ज़्यादा ज़्यादा गुस्सा है। इस बीच आपको बता दें कि बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रवक्ता ने भी जमकर इस पर निराशा जाहिर की, बल्कि सोशल मीडिया में ज़बरदस्त तरीके से इस लिंचिंग की एक सुर में जहां एक तरफ इसकी निंदा की जा रही है तो वहीं उद्धव ठाकरे का रील कहीं ना कहीं उनसे इस्तीफे की भी मांग की जा रही है। लेकिन आपको बता दें कि ये खास एक विशेष समुदाय के लोगों ने, हम कह सकते हैं मुसलमानों ने इस तरीके के कृत्यों को किया है। और बड़ी खबर ये निकल के आ रही है कि पाल महाराष्ट्र के पालघर जिले में ब्रह्मालीन संत को समाधि देने जाते साधु संतों पर पुलिस की मौजूदगी में एक धर्म विशेष के लोगों ने हमला करके दो साधुओं की हत्या की थी। उन्होंने इस बीच उन्होंने बताया कि पालघर के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक से फ़ोन कर बात भी हुई है और ये बड़ी खबर निकल के आ रही है, काफ़ी चौंकाने वाली घटना है। इसमें अब उद्धव सरकार की तत्काल इस्तीफे भी मांग किए जा रहे हैं और यही कारण है कि महाराष्ट्र में भी सेना की तैनाती का मामला उठ रहा है। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि बिग ब्रेकिंग, अब आपको जानना बेहद जरूरी है। दरअसल आज से किन चीज़ों में छूट है। जी हाँ, आज 20 अप्रैल और 20 अप्रैल से कई ऐसी चीज़ें हैं जो इस लॉकडाउन 2.0 में छूट मिलने वाली है। दरअसल ई कॉमर्स साइट से आप सामान ऑर्डर कर सकते हैं, लेकिन इस बीच मोबाइल को लेकर बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि मोबाइल अपडेट, मोबाइल लेने से आप नहीं ले सकते हैं ऑनलाइन। गृह मंत्रालय ने एक नई रिपोर्ट जारी करके मोबाइल ना लेने की बात कही गई है, जबकि आज फ्लिपकार्ट और अमेज़न जैसी कंपनियां ऑर्डर ले रही हैं। इस बीच आपको बता दें कि हाईवे पर ट्रकों के मूवमेंट को देखते हुए दुकान और ढाबे खुलेंगे। गांव में उद्योग, ईंट भट्टे, food processing industries, cold storage और वेयर हाउसेज सर्विसेज, ग्राम पंचायत स्तर पर सरकार की मंजूरी वाले कॉमन सर्विस सेंटर भी खुलेंगे, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी पड़ेगी। कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज़ भी शुरू हो जाएंगी। शहरी क्षेत्र के बाहर सड़क, सिंचाई, बिल्डिंग, अक्षय ऊर्जा और सभी तरह के इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट में कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो जाएगा।
और इस बीच चाय, काफ़ी, रबर, काजू की प्रोसेसिंग, पैकेजिंग, मार्केटिंग और बिक्री पचास फ़ीसदी कामगारों के साथ शुरू हो सकेगी। इस बीच दूधों के जुड़े उत्पादनों का कलेक्शन, प्रोसेसिंग, डिस्ट्रीब्यूशन पर भी काम हो सकेगा। इस बीच आपको बता दें कि जो पहले चलती थी वो अभी भी चलेंगी। Bank, ATM, petrol pump, CNG, LPG, PNG ये पहले भी चलती थी। डाकघर, डाक सेवा, कैपिटल, रेट डेट मार्केट ये चलती रहेंगी। अस्पताल, nursing home, clinic, chemist, pharmacy, medical lab, collection centre ये सब कुछ पुरानी तरीके से चलते रहेंगे। लेकिन जो नहीं चलेंगे वो मतलब जो नहीं चलेंगे वो चीज़ आपको जानना बेहद ज़रूरी। दरअसल घरेलू और विदेशी यात्राएं उड़ानें अभी भी बंद हैं। यात्री ट्रेन, पब्लिक ट्रांसपोर्ट वाली बसें अभी भी बंद हैं। एजुकेशन, ट्रेनिंग और कोचिंग इंस्टीट्यूशन अभी भी बंद हैं। Auto rickshaw, cycle rickshaw, taxi और कैब अभी भी बंद हैं। तो ये सारी चीज़ों पर अभी भी रोक लगी हुई है। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि बिग Breaking_News निकल के आ रही है। जो जो कुछ छूट है वो यूपी के इन जिलों में नहीं छूट होगी। जी हाँ, दरअसल सीएम योगी आदित्यनाथ ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि जिन जिलों में 10 से ज़्यादा कोरोना संक्रमित मामले आएंगे उन जिलों को इस छूट से बाहर किया गया, यानी उन उन जिलों में ये छूट नहीं दी जाएगी जो हमने आपको अभी बताया है। 10, अगर आप समझ लीजिए कि आपके ज़िले में 10 से ज़्यादा कोरोना संक्रमित हैं तो आपको ये सारी छूटें नहीं मिलेंगी। ये बड़ी खबर निकल के आ रही है। इसी के साथ आपको बता दें कि दिल्ली से बड़ी खबर निकल के आ रही है, जहां पर अरविंद केजरीवाल ने स्पष्ट तरीके से कहा है कि राजधानी में मरकज की वजह से मामले बढ़ गए, इसलिए एक सौ छियासी लोगों के संक्रमित कल हुए थे। इसके बीच उन्होंने लॉकडाउन में छूट देने से इनकार कर दिया। उन्होंने स्पष्ट तरीके से कहा कि किसी भी तरीके से लॉकडाउन में छूट नहीं दिया जाएगा। तो आपको जो ये सारी छूटें हैं आपको आपके ज़िले के अनुसार लागू करनी होगी, यानी आपके ज़िले में एडवाइजरी भी जारी की जाएगी। हमने आपको एक मोटी मोटा आदेश बता दिया गया है कि ग्रीन जोन जो होंगे ये सारे चीज़ उनमें खुलेंगे, और अगर ऑरेंज जोन होंगे तो उनमें भी कुछ प्रतिबंध होगा। रेड जोन में ये सारी चीज़ें बंद रहेंगी। तो अब आप समझ लीजिए कोरोना संक्रमित के अकॉर्डिंग आपके किन जोन में आपका जिला आता है। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। देश भर में लागू हुआ बिना मास्क लगाए नहीं मिलेगा पेट्रोल डीजल, देश भर में लागू। जी हाँ, दरअसल आपको बता दें कि देश भर में नए नियम लागू हो गए हैं। पेट्रोल डीजल बिना मास्क के नहीं मिलेंगे। कोविड नाइन्टीन के इस बीच all India petroleum dealers association ने यह फैसला किया है। एसोसिएशन ने एक मत से यह फैसला किया कि अगर कोई ग्राहक बिना मास्क लगाए पेट्रोल पंप पर ईंधन के लिए आए तो उसे ईंधन नहीं दिया जाएगा। तो ये अगर आप बाहर निकलते हैं तो पेट्रोल पंप लेने, पेट्रोल लेने से पहले मास्क जरूर लगाएं। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। आपको बता दें कि दिल्ली के बाद हैदराबाद में food delivery boy corona positive, उसके बाद पिता तबलीगी जमात के मरकज से लौटे थे, वो भी संक्रमित थे। जी हाँ, दरअसल आपको बता दें कि नामापल्ली में रहने वाले एक फूड डिलीवरी, हैदराबाद से बड़ी खबर, डिलीवरी बॉय रविवार को कोरोना पॉजिटिव पाया गया। पुलिस के मुताबिक उसके पिता दिल्ली के निजामुद्दीन में तबलीगी जमात के मरकज से लौटे थे। इसके बाद युवक के पूरे परिवार को क्वारंटाइन कर दिया गया। इससे पहले दिल्ली के मालवीय नगर में पिज्जा डिलीवरी न करने वाले दो में कोरोना वायरस का संक्रमण पाया गया था। पुलिस ने बताया कि नामापल्ली के लक्ष्मी नगर इलाके में रहने वाला ये व्यक्ति निज़ामुद्दीन के तबलीगी मरकज से वापस आया था, जिसके बाद इसको क्वारंटाइन हो पूरा पॉजिटिव पाया गया है। तो ये भी काफ़ी चौंकाने वाली खबर। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। दुनिया भर में जरा आंकड़े समझ लेते हैं। कोरोना वायरस संक्रमितों की संख्या की बात करें तो अब तक तेईस लाख पचपन हज़ार मामले दुनिया भर में ये आंकड़े पहुंच चुके हैं, जबकि एक लाख बासठ हज़ार लोगों की मौत हो चुकी है। यूनाइटेड स्टेट की बात करें तो सात लाख बयालीस हज़ार मामले केवल और केवल अमेरिका से ही निकल के आए हैं। जी हाँ, जबकि उनतालीस हज़ार लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। ये अमेरिका की लाइव रिपोर्ट हम आपको बता रहे हैं। इस बीच बड़ी खबर निकल के आ रही है, जहां पर देश भर में, दुनिया भर में हाहाकार के बीच अगली बड़ी खबर लेते हैं, जहां पर आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया ने भी WHO को भी जांच की जाए। जी हाँ, दरअसल ऑस्ट्रेलिया ने भी कहा कि चीन के साथ साथ WHO की भी जांच की जाए। तो ये अपने आप में इस तरीके का मामला निकल के आया। दरअसल पहले अमेरिका, फिर जापान, अब ऑस्ट्रेलिया ने भी WHO पर सवाल खड़े कर दिए हैं और शक के घेरे में ला खड़ा किया है और जांच करने की भी बात कर दी गई है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। आपको बता दें कि बिना वेतन छुट्टी पर भेजे जाएंगे स्पाइस जेट के कर्मचारी। और इस बीच एयर इंडिया ने बंद की फ्लाइट टिकट की बुकिंग, केंद्रीय मंत्री ने दी थी बंद करने की सलाह। जी हां, दरअसल आपको बता दें कि बड़ी खबर निकल के आ रही है, स्पाइस जेट के लगभग लगभग तीन महीने के लिए सारे के सारे कर्मचारियों को छुट्टी पर भेज दिया जाएगा, जिनकी वेतन पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है। जी हाँ, जिनका पेमेंट पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है, ऐसे कर्मचारियों को तीन महीने तक के लिए छूट दे दी गई। अब तीन महीने तक उनको घर पर बिठाया गया है और अब उनसे काम नहीं लिया जाएगा। और इस बीच सरकार, केंद्रीय मंत्री ने सलाह दी थी कि एयर इंडिया अभी जो फ्लाइटों की बुकिंग कर रहा था तीन मई के बाद उसको बंद करने का आदेश दिया था, जिसके बाद एयर इंडिया ने अब बंद कर दी थी। दरअसल आपको हमने दो दिन पहले बताया था कि एयर इंडिया ने तीन मई के बाद ये बुकिंग चालू कर दी थी, लेकिन अब इसको भी बंद कर दिया गया है। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। अच्छी खबर निकल के आ रही है गोवा से। जी हाँ, दरअसल गोवा में बड़ी खबर निकल के आ रही है, गोवा राज्य पूरी तरीके से कोरोना से मुक्त हो गया। जी हाँ, दरअसल सात मरीज गोवा में थे और वो आज वो संक्रमितों की संख्या उनकी जीरो हो चली है और ये अच्छी खबर है गोवा से। फिलहाल चलते हैं अगली बड़ी खबर। आपको बता दें कि बड़ी खबरों में बड़ी खबर निकल के आ रही है, जहां पर गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने कहा कि संकट का समय लोगों को इनोवेशन के लिए तैयार करेगा, आगे का रास्ता बनाएगा। इस तरीके से गूगल के सीईओ ने भी कहा है। दरअसल उनका कहना है कि लोग आज घरों में एकांत में बैठे हुए हैं, ऐसे में जो क्रिएटिव लोग होंगे वो कुछ न कुछ माध्यमों से अपनी सोच विचार करके कुछ न कुछ क्रिएटिव करेंगे। लेकिन इस तरीके से गूगल के सीईओ ने बात कही है। फिलहाल बड़ी खबरों में इतना है, लेकिन अगर आप आप कमेंट के माध्यम से अपनी राय देना ना भूलें कि दिन भर आप घरों में क्या करते हैं। कमेंट के माध्यम से जरूर अपनी राय देना ना भूलें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।